इस वक्त की बड़ी खबर का रुक करेंगे कल पंजाब के सीएम भगवंत मान सरकार का एक महीना पूरा होने पर बड़ा एलान कर सकते हैं इस वक्त की बड़ी जानकारी आपको बता दें कि कल पंजाब के सीम भगवंत मान और पंजाब सरकार का एक महीना पूरा हो रहा है और इसी को लेकर कल भगवन्त मान बड़ा एलान कर सकते हैं और जो जानकारी मिल रही है वो ये कि फ्री बिजली का एलान कल पंजाब में हो सकता है पंजाब की जनता को कल से बड़ी राहत मिलने जा रही है और कल पंजाब की सीम भगवन्तमान कोई बड़ा एलान कर सकते है फ्री बिजली देने का बड़ा एलान पंजाब की सीम कर सकते है इस वक्त की बड़ी जानकारी आपको बता दें कि इन एक महीरों में पंजाब के सीम भगवन्त मान ने कई ऐसे बड़े फैसले लिये हैं और कल ये बड़ा एलान जो है पंजाब के सीम भगवन्त मान की तरफ से किया जा सकता है फ्री बिजली देने का ये एलान कल पंजाब के सीम भगवन्त मान कर सकते हैं क्यूंकि कल पंजाब सरकार को एक महीना पूरा हो रहा है और इसी को लेकर बड़ा एलान पंजाब के सीम कर सकते हैं एक महीने में पंजाब सरकार ने कई बड़े फैसले लिये हैं एंटी करप्शन एक्शन लाइन को भी लॉंच किया 7725,000 नौकरिया निकाली इस तरह से कई बड़े एलान पंजाब के सीम भगवन्तमान इन एक महीनों में कर चुके हैं और कल एक और बड़ा एलान पंजाब के सीम भगवन्तमान करने जा रहे हैं फ्री बिजली का एलान कल हो सकता है और पंजाब की जनता को बड़ी राहत मिल सकती है क्योंकि एक महीने में कई बड़े फैसले ले चुकी है भगवंत मान की सरकार और ये बड़ी जानकारी मिल रही है कि कल एक बार फिर से ये एक बड़ा एलान होगा और पंजाब की जनता को बड़ी राहत देने वाले हैं ये जानकारी मिल रही है कि कल फृी बड़ी देने का एलान पंजाब के सेम भगवंत मान कर सकते हैं क्योंकि कल सरकार को एक महीना पूरा हो रहा है और इसी के मौके पर पंजाब सरकार की तरफ से पंजाब के सीम भगवंत मान की तरफ से बड़ा एलान हो सकता है और पंजाब की जनता को बड़ी राहत मिल सकती है एक महीने में कई बड़े फैसले ले चुकी है पंजाब सरकार और इसी को लेकर ये जानकारी मिल रहे है कि कल कोई बड़ा एलान हो सकता है इसी खबर पर ज्यादा जानकारी देने के लिए हमारे समधाता दीपक शर्मा हमारे साथ जुड़ गए है और इसी को लेकर कोई बड़ा एलान पंजाब के CM भगवंतमान कल कर सकते हैं आपके पास क्या कुछ जनकारी है दीपक? करने जा रहे हैं और इलान कल तीन सो यूनिट प्री बिजली देने का वाइदा जो है पूरा किया जा सकता है कल इसके लिए बगवंतमान जो पंजाब के मुखे मंत्री है वो इसके लिए ऐलान कर सकते हैं इससे पहले अगर बात करें तो कई बड़े एलान की जा चुके हैं पंजाब करीच है पचीस हजाद नौकरिया निकालने की बात की हो बरस्ता चार पर लगा हम लगाने की बात की हो और हलाकि तमाम जो गरांटीज दी गए हैं उनको भी अब बीरे बीरे पूरा करने की बात की जा रही है और कर जो है 16 फैल को जो है बना वाइदा जो पंजाब की जंता से किया था तीन सो यूनिट फरी बिजले का चाlever हजार क्रोर का जो है तलाना बोज इस पर पंजब पर बित्किये बोज पड़ेगा और पूरी की जाएंगी शिक्षा निती जो है वो नई लाई जानी है बहुत अगर पंजाब के मुखे मंतरी की बात करें तो अशारा अपरेल को तिल्ली का दौरा भी करने वाले हैं बिख्षा निती जानी है जो है और एक महीने के अंदर दो तिन ऐसे बड़े अलान जो है सरकार की तरफ से किये गए और कल भी बड़ा अलान हो सकता है अक इतनी बड़े चुनोती है सरकार के लिए क्योंकि एक महीने में लोगों तक भी ये बात पहुचानी है कि सरकार सब कुछ कर सकती है जो चुनावी वादा उन्हों ने किया था अब वो वादे पूरे करने का समय है और कई न कई जनता को भी बड़ी राहत कल हो सकता है मिल जाए जी बिलकुल पंजाब की जनता ने बहुत बड़ा पहुचान सरकार को जो है सब्सक्रा में बेज़ा है बहुत बिश्वास किया है कि तरह कल के तौसा विवांस्वां कामा रिसा की सरकार को दोना है और अब सरकार को भी गई नगे जनता की उमीद हो तक पराउत परना होगा जल्ड सर्म के जल पनजाब की जनता खुझिया हुगी है और उस तो लिकर पूरक हाका जो है ... Len ठीजार करिदे जिए गया है तिनRight क्पे कारण तीर कर्विम करें के साथ जिए लिटाय उनके सब्सक्राइब जो है और जल तेर करिदे ये तेलाल तीर करें के साथ जी चले शुक्रिया दीपा आपका इन तमाम जानकारियों के लिए तो कल पंजाब सरकार को एक महीना पूरा होने जा रहा है और इसी को लेकर कल पंजाब के सीम भगवंत मान जनता के लिए बड़ा एलान कर सकते हैं पंजाब के सीम भगवंत मान करने जा रहे हैं और अब सबसे बड़ा चुनावी वादा पंजाब के सीम भगवंत मान करने जा रहे हैं को बड़ी राहत भी मिलने जा रही है